बागेश्व धाम से सरयाम गुंडागर्दी की खबर सामने आ रही है जिसमें महाराश्ट्र के एक व्यापारी से वसूली के लिए गुंडों ने मारपीट की और उन्हें धमकी देते हुए कहा कि यदि पुलिस से शिकायत की तो इसका अंजाम अच्छा नहीं होगा जिस व्यापारी को गुंडों ने पीटा था उसका नाम दिलिप राज कुमार विश्व कर्मा है और वो महाराश्ट के जलगाओं का निवासी है दिलिप ने बताया कि उसके भाई ने बागेश्व धाम पर होटल खोलने के लिए जमिन खरीदी थी जिसके लिए लोन भी लिया और महाराश्ट जलगाओं का मकान बेच कर धाम पर रोजी रोटी के लिए होटल शुरू कर दिया लेकिन बागेश्व धाम पर आए दिन गुंडों का आतंक रहता है बाहर के व्यापारियों से अवेद वसूली होती है और ना देने पर उसके साथ मारपीट की जाती है दिल पर हमारा काम चालू था वहाँ उनके सामने है जो 67 लॉज है तो वह हमको पहले दिन से लेकर रोज प्रॉब्लम कुछ ना कुछ दे रहे थे और सबसे बड़ी बात हमारा पीटी अभी हमारे साथ में कल शाम को हुई है और चोरी का इल्जाम लगाए गया हमारे उपर हम पह मना कर दिया था और उसके बाद में हम काम चालू कर दिया तो रोज कुछ ना कुछ प्रॉब्लम और कल शाम को हमारे उपर चोरी का इल्जाम लगाया गया है और बहुत मारा पीटी की गई है और उसके बाद में हमको वहां से बचके कैसे तो भी जंगलों से निकल के हम चतर साथ हमारे होने के पहले तीन-चार लोगों के साथ भी ऐसा हो चुका। 10 जून को पहली किस्त बहनों के खाते में आ जाएगी एक हजार रुपईया की पहली किस्त। हर आम और खास से चुड़े मसले का सटीक विश्लेशन हम करते हैं सत्यका अनवेशां। तखल न्यूस आपके हक्त में। आप देख रहे हैं तखल न्यूस। झाल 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 झाल